नमस्कार साथियों, जो आपका माई मदर एट सिक्सटी सिक्स का थर्ड स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन है, उसका पहले हिंदी अर्थ समझ लेते हैं जिससे आंसर लिखने में कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए, एंड लुक्ड और देखा, आउट बाहर, एंड लुक्ड आउट और बाहर देखा, एट यंग ट्रीज छोटे छोटे वृक्षों को, स्प्रिंटिंग तेजी से पीछे छूटते हुए, and looked out at young trees sprinting और कवित्री ने छोटे छोटे वृक्षों को तेजी से पीछे छूटते हुए बाहर देखा। द मैरी और प्रसन्नचित्त बच्चों को देखा, द मैरी चिल्ड्रन प्रसन्नचित्त बच्चों को देखा, स्पिलिंग आउट जो बाहर आए हुए थे, ऑफ देयर होम्स अपने घरों से। The merry children spilling out of their homes और अपने घरों से बाहर आए हुए प्रसन्नचित्त बच्चों को देखा। तो देखिए, and looked out at young trees sprinting the merry children spilling out of their homes, यानी कि कवित्री जो आपकी हैं कमला दास, उन्होंने छोटे छोटे वृक्षों को तेजी से पीछे छूटते हुए देखा और अपने घरों से बाहर आए हुए प्रसन्नचित्त बच्चों को भी देखा। तो यहाँ वृक्ष भाग नहीं रहे हैं बल्कि वो अपना वाहन चला रही हैं, तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि वृक्ष पीछे दौड़ रहे हैं। बट आफ्टर लेकिन के बाद, the airport's security check, security यानी सुरक्षा, चेक माने जांच, बट आफ्टर लेकिन के बाद, द एयरपोर्ट्स सिक्योरिटी चेक यानी कि सुरक्षा जांच के बाद, लेकिन हवाई अड्डे की सुरक्षा जांच के बाद, स्टैंडिंग खड़े होते हुए, अ फ्यू यार्ड्स अवे कुछ गज दूर, अ फ्यू यार्ड्स अवे कुछ गज दूर, आई लुक्ड अगेन मैंने पुनः देखा, एट हर उन्हें अर्थात अपनी माँ को, I looked again at her मैंने अपनी माँ को पुनः देखा। तो चलिए इसके आंसर, तो आपका पहला क्वेश्चन है what did the poet see outside the vehicle, यानी कि कवि ने वाहन के बाहर क्या देखा। तो आप आंसर लिखेंगे the poet saw young trees sprinting, यानी कवि ने तेजी से छूटते हुए छोटे छोटे वृक्षों को देखा, एंड मैरी चिल्ड्रन और प्रसन्नचित्त बच्चों को देखा, स्पिलिंग आउट जो बाहर आए हुए थे, ऑफ देयर होम्स अपने घरों से, आउटसाइड द व्हीकल यानी कि गाड़ी के बाहर इन चीज़ों को कवित्री ने देखा। आगे देखिए, what happened at the airport, हवाई अड्डे पर क्या घटित हुआ। तो आप आंसर लिखेंगे एट द एयरपोर्ट यानी हवाई अड्डे पर, द सिक्योरिटी चेक यानी सुरक्षा जांच वॉज डन हुई थी। तो अगला क्वेश्चन है what did the poet do at the airport, कवित्री ने हवाई अड्डे पर क्या किया। तो पोइट का मतलब कवि होता है, लेकिन यहाँ कवित्री हैं तो इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ, तो परेशान ना हो। एट द एयरपोर्ट हवाई अड्डे पर, द पोइट लुक्ड अगेन कवित्री ने पुनः देखा, एट हर मदर अपनी माँ को, एट लगा लेना, एट हर मदर अपनी माँ को, standing a few yards away कुछ गज दूर खड़े होते हुए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट स्टेंजा के साथ, और नहीं देखें आपने स्टेंजा तो प्लेलिस्ट में विजिट करें। Thanks for watching.